Hello everyone and welcome back to the YouTube channel. Guys, agriculture current affairs का पार्ट एट है, ठीक है। छोटा सा पार्ट रहेगा बिल्कुल, क्योंकि इसके अंदर ना कुछ वैरायटीज वगैरह डिस्कस करूंगा क्रॉप्स की। तो जहां पर मैं क्रॉप की वैरायटीज ज़्यादा डिस्कस करूंगा ना जिस लेक्चर में, उसको मैं बिल्कुल छोटा रखूंगा, क्योंकि मेरे को चाहिए कि आप उसके ऊपर फोकस रहो और उसको लर्न करो, ठीक है। तो दस बारह मिनट का मैक्सिमम ये लेक्चर होगा और पीडीएफ तो टेलीग्राम के ऊपर अपने को मिल ही जाता है, तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। फटाफट से क्वेश्चंस करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, दो ही क्वेश्चन कराऊंगा आज इस पर्टिकुलर वीडियो में, दो ही क्वेश्चन कराऊंगा, ज्यादा क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, ठीक है। लेकिन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उन क्वेश्चन से रिलेटेड जो आपको नॉलेज फिर मिलेगा उसके अंदर फर्दर क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो वो टू इंटू फाइव कर लेना, ठीक है, क्योंकि हर क्वेश्चन से अराउंड आराम से पांच क्वेश्चन बनता है, तो टू इंटू फाइव कर लेना, दस क्वेश्चन है ये। चलो फटाफट से शुरू करते हैं और पहले क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। सुजलाम सुफलम अभियान, ये एक वाटर कंजर्वेशन के लिए प्रोग्राम है। ये कौन सी स्टेट का बेसिकली इनिशिएटिव है? A Madhya Pradesh, B Maharashtra, C Gujarat, D Rajasthan या E none of the above. Question दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता था, वो ये भी पूछ सकता था कि सुजलाम सुफलाम अभियान स्टेट का नाम दे देता कि इस स्टेट का ये इनिशिएटिव है, ये किस चीज से रिलेटेड है, ठीक है, वाटर कंजर्वेशन, इरिगेशन, डेवलपमेंट, जो भी है, मल्टीपल ऑप्शंस वहां पर बन जाता क्वेश्चन। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा सुजलम सुफलम अभियान के लिए? यहाँ पर आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी गुजरात। गुजरात का बेटा ये वाटर कंजर्वेशन प्रोग्राम है। जैसे नेशनल लेवल के ऊपर चलते रहते हैं ना, पर ड्रॉप मोर क्रॉप और हर घर जल, इस तरह से वाटर कंजर्वेशन इनिशिएटिव्स वगैरह चलते रहते हैं, स्टेट्स में भी होते हैं। तो सिर्फ गुजरात ही नहीं है, और भी स्टेट्स के ऐसे इनिशिएटिव्स हैं, तो वो भी अपन देख, देख लेते हैं कौन सी कौन सी स्टेट के इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स हैं, क्योंकि जैसे मैंने सुजलम सुफलम अभियान पूछ लिया तो बाकी की स्टेट्स का भी पूछा जा सकता है। तो अगर आप बाकी की स्टेट्स के अंदर देखोगे, राजस्थान के अंदर मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान है, ठीक है। महाराष्ट्र में जलयुक्त शिविर, गुजरात में तो सुजलम सुफलम अभियान आ ही गया, तेलंगाना के अंदर मिशन काकतीय, आंध्रा के अंदर नीरू चेतु, बिहार के अंदर जल जीवन हरियाली, हरियाणा के अंदर जल ही जीवन और तमिलनाडु के अंदर कुदी मरम्मत स्कीम जो है ये रहती है वाटर कंजर्वेशन के लिए। तो वन टू, ये तो ऑलरेडी आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका था, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, यानी कि सात और प्रोबेबल क्वेश्चन बन गए हैं। मैंने तो फिर भी आपको टू इंटू फाइव ही करने को बोला था, है ना। तो यहाँ पर सात क्वेश्चन आपके और बन जाएंगे, इनको याद कर लेना, इनमें से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखोगे तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे भी गए हैं। Next question, second question, last question कह लो इस लेक्चर का।
J O ten five hundred six ये वेराइटी है किस क्रॉप का, जिसको रिसेंटली जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय ने रिलीज किया था। अब ये जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जो है ना, इसने बहुत सारे क्रॉप्स को रिलीज किया था। अच्छा, मेरे को ना अब आप लोग कमेंट के अंदर एक चीज और बताओगे, कमेंट करके जो भी ये लेक्चर देख रहे हैं, कमेंट करके मेरे को बताओगे कि ये जो जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय है ये कौन सी स्टेट के अंदर है और कौन सी सिटी के अंदर है, ठीक है। सिटी, उसके आगे उसका स्टेट का नाम, ये आप लोगों का एक तरीके से टास्क है। तो J O one zero five zero six ये किस चीज का वेराइटी है, रिसेंटली लॉन्च हुआ था, फरवरी के महीने का करंट देख रहे हैं ना। Option A oats, B wheat, C rice, D maize, E none of the above. तुक्का लगाने का कोई स्कोप है क्या इसके अंदर? मेरे हिसाब से तो कोई स्कोप है नहीं, या तो आता है या नहीं आता है वाला सिनेरियो होता है इसके अंदर, तो बिल्कुल भी तुक्का लगाने की कोशिश भी मत करना, कोई फायदा होने वाला नहीं है। So the right answer guys over here is option A oats. Oats का वेराइटी है, ठीक है, ओट्स का वेराइटी है। तो ये कुछ वेराइटीज जो है रिलीज की थी आपके जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ने। देखते हैं कौन सी कौन सी वेराइटी थी और उनके अंदर क्या-क्या सेलिएंट फीचर्स थे। तो सबसे पहले ओट्स की दो वेराइटी इन्होंने रिलीज की थी। सबसे पहले तो J O one zero five zero six, ठीक है, J O one zero five zero six, J O में जो ओ है ओट्स, मैं तो ऐसे ही याद करूंगा अगर मुझे याद करना होगा, जे ओ ओट्स। मेरे को बस एमसीक्यू मेरा टिक हो जाना चाहिए, मेरे को वैसे याद रखना, क्योंकि दूसरे वाला जो वेराइटी है वो भी जे ओ है, जो ओट्स, जो ओट्स, ठीक है। तो ओट्स बेसिकली जो जे एन के वी वी है, जवाहरलाल नेहरू इंस्टीट्यूट है, इन्होंने क्या बोला कि जहां पर इन्होंने टेस्ट किया और जहां पर इन्होंने बेसिकली रिकमेंड किया है कि ये जो सीड्स हैं या ये वेराइटी सूटेबल रहेगी, तो J O one zero five zero six के लिए बोले हैं कि असम, उड़ीसा, झारखंड और ईस्टर्न उत्तर प्रदेश के अंदर सूटेबल रहेगी। तो सेलिएंट फीचर्स क्या हैं, एक तो जहां पर रेन फेड एरियाज हैं, ठीक है, जो बेसिकली रेन के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है, एंड इरिगेटेड एरियाज के अंदर भी आप इसको ग्रो कर सकते हो। नॉर्मल फर्टिलिटी कंडीशन होनी चाहिए सॉइल की। एवरेज ग्रीन फॉडर यील्ड जो आप इस वेराइटी के साथ यूज करोगे वो है 219 क्विंटल पर हेक्टेयर का। ये क्रॉप जो है मेच्योर हो जाएगा 135 से 145 डेज के अंदर। वाटर लॉजिंग अगर होती है, ठीक है, उसको रेजिस्ट करेगा। And leaf blight and root rot जो ऑट्स के अंदर प्रॉब्लम होती है, मॉडरेटली उसको भी रेजिस्ट करेगा, not very strong, not very weak, but moderate resistance जो है वो शो करेगा। फिर J O zero five three zero three ये यूपी, महाराष्ट्र और गुजरात के लिए सूटेबल है। रेनफेड इरिगेटेड कंडीशंस के अंदर आप कर सकते हो, मल्टी कट वेराइटी है और एवरेज जो इसके अंदर आपको ग्रीन फॉडर यूज करना पड़ेगा वो ज्यादा है। अगर हम J O one zero five zero six के मुकाबले देखें तो ग्रीन फॉडर का यूज इसके अंदर basically average green fodder yield की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, जो ये देगा that will be around 560 quintal per hectare. Sorry guys, यहाँ पर ये यील्ड की बात कर रहा है, सॉरी सॉरी आई एम सॉरी, यहाँ पर ग्रीन फॉडर यूज करने की बात नहीं कर रहा है, जो ग्रीन फॉडर यील्ड देगा, तो ग्रीन फॉडर यील्ड यहाँ पर ज्यादा देगा, 560 क्विंटल पर हेक्टेयर का देगा। और ड्राई मैटर यील्ड जो है वो अराउंड 114 क्विंटल पर हेक्टेयर देगा, तो यील्ड इसका ज्यादा है J O zero five three zero four का। मैच्योरिटी 130 से 140 दिन के अंदर होगा और ये भी मॉडरेटली रेजिस्टेंट है लीफ ब्लाइट और रूट रॉट के लिए।
फिर कुछ वीट की वेराइटीज भी लॉन्च की गई। वीट के अंदर एक था आपका M P J W one three five eight, M P J W one three five eight, ये महाराष्ट्र, कर्नाटका और तमिलनाडु के लिए सूटेबल है, ठीक है। जहां पर रेस्ट्रिक्टेड इरिगेशन है, इरिगेशन बहुत कम अवेलेबल है, वहां पर आप इसको ग्रो कर सकते हो। टाइमली लेकिन आपको सोइंग करनी पड़ेगी, ठीक है, टाइम से, ऐसा नहीं लेट सोइंग के लिए नहीं चलेगा। एवरेज यील्ड जो है वो 56.1 क्विंटल पर हेक्टेयर का रहेगा। मैच्योरिटी जल्दी हो जाएगी, 105 दिन के अंदर मैच्योर हो जाएगा। बायो फोर्टिफाइड वेराइटी है, इसको प्रोटीन के अंदर, आयरन के अंदर रिच बनाया गया है। प्रोटीन अराउंड 12.1% रहेगा और आयरन 40.6 ppm रहेगा। हीट और ड्रॉट स्ट्रेस को टॉलरेट कर सकता है और ब्लैक एंड ब्राउन रस्ट जो डिजीज होता है वीट के अंदर उसको रेजिस्ट करेगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट वेराइटी है M P J W one three two three, Madhya Pradesh के अंदर बेसिकली, अ, रिकमेंडेड है और, अ, इरिगेटेड एरिया है जहां पर टाइमली सोइंग हो रही है, जहां पर एवरेज यील्ड अच्छा खासा देगा, 61.5 क्विंटल पर हेक्टेयर का एवरेज यील्ड दे देगा। 117 दिन लगेंगे मैच्योर होने के अंदर। प्रोटीन कंटेंट इसके अंदर काफी हाई है, 14.5%, और ब्राउन और ब्लैक रस्ट रेजिस्टेंट है। मल्टीपल क्वेश्चंस इसके अंदर बन सकते हैं। M P J W one three two three, for example मैं क्वेश्चन बनाऊं M P J W one three two three, a variety of wheat is resistant to, बहुत सारे डिजीजेज हैं वीट के, उनके नाम दे देगा, उसमें से एक ऑप्शन ब्लैक रस्ट या ब्राउन रस्ट रहेगा और वो आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। अच्छा मैं एक बात और बता दूं, मैं बार-बार बोलता हूं, हर बार बोलता हूं, दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि ये एक दिन में चीजें याद नहीं होती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप मेरी ये 10 मिनट की वीडियो देख लोगे और 10 मिनट की वीडियो जब खत्म हो जाएगी तो आप ताली बजाओगे, अरे वाह मेरे को सब याद हो गया। Until and unless you are a very, uh, you know fast और अ वेरी स्मार्ट और वेरी इंटेलिजेंट, मतलब जो होता है ना, कई लोगों की मेमोरी होती है फोटोजेनिक मेमोरी बोलते हैं उसको, ठीक है, कि अल्टीमेटली कुछ भी देखा तो वो एक तरह से तस्वीर की तरह दिमाग के अंदर चिपक गया, लेकिन वो लाखों में से एक दो लोग होते हैं, ठीक है। टाइम लगता है इन चीजों को याद होने में, तो टाइम देना है, ठीक है, टाइम देना है। और ऐसा नहीं है कि ये सारी वेराइटीज एक दिन के अंदर अंदर आप याद कर सकते हो, ठीक है, सारी वेराइटीज एक दिन में याद नहीं होंगी। एक दिन दो वेराइटी याद कर ली, एक दिन ओट्स की याद कर ली, उसके फीचर याद कर लिए, एक दिन वीट की याद कर ली, फीचर याद कर लिए, ऐसे होता है। जैसे एक चीज होती है ना, बोलते हैं कि यार for example there are 7 days in a week, what the matter is कि आप फॉर एग्जाम्पल रोज कुछ एक चीज कर रहे हो कंसिस्टेंसी के साथ, वो ज्यादा बेटर है, या आप एक दिन में बहुत सारा काम कर रहे हो, एक दिन में बहुत सारा कर रहे हो लेकिन बाकी के दिन आपने कुछ नहीं किया, वो बेटर है। तो अल्टीमेटली जो रिजल्ट आएगा वो इस वाले का बेटर आएगा। रिजल्ट किसका बेटर आएगा? इस वाले का बेटर आएगा जब आप कंसिस्टेंटली कुछ कर रहे हो, ठीक है। एक दिन आप बहुत ज्यादा पढ़ लिए, मैं जिस बच्चों को बोलता हूँ कि एक दिन में एक दिन पढ़ लिए 20 घंटे जोश में आकर के, बाकी के 4 दिन फिर किताब ही नहीं खोली, थक गए, दिमाग पूरा थक गया, ठीक है, तो अल्टीमेटली फायदा उसका कोई नहीं है।
राइस की वैरायटी भी लॉन्च की गई थी बेटा, J R ten, R for rice, R for J R, ठीक है, मध्य प्रदेश के अंदर, and suitable for early to medium duration planting during kharif season. Early planting कर लो या मीडियम प्लांटिंग कर लो, ठीक है जी। जहां पर भी आप राइस ग्रोइंग एरियाज हैं एमपी में, वहां पर इसको यूज कर सकते हो। एवरेज यील्ड अच्छा है, 50 टू 55 क्विंटल पर हेक्टेयर का एवरेज यील्ड रहेगा, 120 दिन के अंदर मेच्योर हो जाएगा। फार्मर जो है इस क्रॉप के कल्टीवेशन के बाद, हार्वेस्टिंग के बाद लेंटिल और चिकपी ग्रो कर सकते हैं। और ये जो आपका वेराइटी है जे आर टेन, ये मॉडरेटली टॉलरेंट है ब्लास्ट और ब्लाइट डिजीजेस से। नेक्स्ट आपका वेराइटी आ जाता है नाइजर। नाइजर के वेराइटीज, नाइजर में एक तो सबसे पहले J N S, N for Niger, ठीक है, J N S two thousand sixteen one triple one five, ये पूरे इंडिया में इसको रिकमेंडेड है ग्रो करने के लिए। Rainfed as well as irrigated में ग्रो कर सकते हो। एवरेज यील्ड जो है साढ़े छः से सात क्विंटल पर हेक्टेयर का रहता है। ऑयल कंटेंट इस वेराइटी का अच्छा है, thirty nine to forty percent. Maturity के लिए ninety six to one hundred and two days लगेंगे, ठीक है। जो कैरकोस्पोरा लीफ स्पॉट होता है नाइजर के अंदर, उससे टॉलरेंट है, ऑल्टरनेरिया लीफ स्पॉट से टॉलरेंट है, पाउडरी माइल्ड्यू डिजीज से टॉलरेंट है और मॉडरेटली टॉलरेंट है एफाइड्स, सेमिलॉपर और कैटरपिलर जैसे इंसेक्ट्स से। उसके बाद नाइजर के अंदर दूसरी वैरायटी इन्होंने लॉन्च की J N S two zero one five nine, ये एमपी के अंदर रिकमेंडेड है और रेनफेड और इरिगेटेड कंडीशन दोनों में ग्रो कर सकते हो, हिल और प्लेन एरिया दोनों में। एवरेज यील्ड साढ़े पाँच से छह क्विंटल पर हेक्टेयर का रहेगा। ऑयल कंटेंट इसका 37 से 38% है। मैच्योरिटी के लिए 99 से 100 डेज, एट डेज, 103 डेज लगेंगे। टॉलरेंट कैरकोस्पोरा और ऑल्टरनेरिया लीफ स्पॉट से टॉलरेंट है, पाउडरी माइल्ड्यू डिजीज से टॉलरेंट है और एफाइड, सेमिलॉपर और कैटरपिलर। तो डिजीज और पेस्ट वाला तो सेम है जैसा जे एन एस 2016 का है। नाइजर में जो थर्ड और फाइनल वैरायटी है वो है J N S five twenty one, Madhya Pradesh में ही के लिए रिकमेंडेड है। अगेन रेनफेड, इरिगेटेड, प्लेन और हिल दोनों के लिए। एवरेज यील्ड साढ़े पाँच से छः, ऑयल कंटेंट थर्टी सेवन से thirty eight percent, maturity again ninety nine से hundred and nine, Alternaria leaf spot, powdery mildew disease से टॉलरेंट है और साथ ही साथ एफाइट्स, सेमिलॉपर और कैटरपिलर जैसे पेस्ट अटैक्स को भी बेसिकली ये अवॉइड करता है, ठीक है। तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट वेराइटीज हैं जो आपको याद रखने हैं और इस वीडियो को इतना ही मैं रख रहा हूं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, जहां पर भी वेराइटीज वगैरह का करंट आएगा ना, वहां मैं छोटा ही रखूंगा वीडियोज को। दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करना है, ये आप जानते हो, ठीक है। आपने चैनल को शेयर जरूर करना है, व्यूज बढ़वाने हैं, मैं बता दूं सीधी सीधी बात, मैं सीधा बात करता हूं, ठीक है, क्योंकि व्यू बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, मेरे को मोटिवेशन मिलेगा, मेरे को और काम करने की प्रेरणा मिलेगी। देखो सीधी बात करता हूं मैं, मैं इधर उधर की बातें घुमा करके नहीं करता। और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लो, क्योंकि बेल आइकन प्रेस करोगे तो अल्टीमेटली क्या होगा, नोटिफिकेशन मिलती रहेगी वीडियो की। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye.